Hello and welcome to JK study circle. तो दोस्तों कंटिन्यू करेंगे हम 30 days crash course for JKSSB VLW FAA panchayat secretary and forester exams के लिए। तो इन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये 30 डेज क्रैश कोर्स आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। Quick revision classes आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं, जितना भी आपने पढ़ा हुआ है तो इन लेक्चर्स के जरिए आपको अच्छे तरीके से रिविजन कराया जाएगा, ठीक है। तो आज का जो लेक्चर है यह है आपका जीके का lecture number five transport and communication. इस लेक्चर की जो पीडीएफ है हम टेलीग्राम चैनल पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कर देंगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक्स है, जाइए और ज्वाइन कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, ठीक है। ओके गाइस, तो आज का जो टॉपिक है वो है आपका ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, जो कि जीके का पोर्शन है। जीके एंड कंप्यूटर के जितने भी टॉपिक्स है वो आपको इन 30 डेज क्रैश कोर्स में कवर कराए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डीप नहीं पढ़ाते हम, जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहते हैं वही हम यहाँ पे आपको कवर कराते हैं, ठीक है। क्योंकि आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है तो आपको सिर्फ रिवीजन करने की जरूरत है। तो इन लेक्चर्स के जरिए, इन नोट्स के जरिए जो भी मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ साथ साथ में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स है गाइस, क्योंकि यहाँ पे हमने वही वही यहाँ पे जो कवर किया है, टॉपिक्स लिखे हैं, पॉइंट्स लिखे हैं जो कि आपको पिछले एग्जाम्स में पूछे गए हैं और जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन। ट्रांसपोर्ट क्या क्या होता है, तो जैसे कि आपको पता है रोड ट्रांसपोर्ट होता है, रेलवे ट्रांसपोर्ट होता है, एयर ट्रांसपोर्ट होता है, शिपिंग ट्रांसपोर्ट होता है। These are all the transport. इसे क्या क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट से एक जगह से दूसरी जगह ह्यूमंस को ले जा सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह को मटेरियल्स को ले जा सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह को पोस्टिंग हो सकती है, आपने कुछ भेजना है, कुछ खरीदना है, तो वो सारा कुछ इन्हीं ट्रांसपोर्ट के जरिए होता है, ठीक है। एंड कम्युनिकेशन कौन सी है, कम्युनिकेशन आपका पोस्ट पोस्टल जो आपका एड्रेस होता है पोस्ट के जरिए, आपका मोबाइल फ़ोन है, टेलीफोन है या इंटरनेट है, तो these are all the communications जिनसे आप कम्युनिकेट कर सकते हैं अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, या कहीं पर भी इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में आप किसी के साथ भी कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे, ट्रांसपोर्ट के कितने किस्म है, कितने टाइप्स है, कौन कौन सा ट्रांसपोर्ट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट ट्रांसपोर्ट है वो है आपका इंडियन रेलवे, क्योंकि सबसे ज़्यादा ट्रांसपोर्ट जो है वो इंडियन रेलवे से ही होता है। रेलवे से ही सब जो है ट्रैवल करते हैं, जो भी मिडिल क्लास फैमिली से बैकग्राउंड करते हैं या जो भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस होता है, गुड्स एंड कैरेजेस जो जो ट्रांसपोर्ट करते हैं, तो वो इंडियन रेलवे ही करता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा इंडियन रेलवे ही जॉब प्रोवाइडर्स है पूरे इंडिया में, ठीक है, जिसके अबाउट 1.32 मिलियन के आसपास एम्प्लॉयज़ है जो कि एम्प्लॉयज़ है जो कि इंडियन रेलवेज में काम करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट आउट करते हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको नोट डाउन करने हैं, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। यहाँ पे कोई मैथमेटिक्स नहीं चलाना है, सिर्फ आपको अपने डेट्स याद रखनी है, ठीक है, कब क्या हुआ था, किस टाइम रेलवे आई थी, किस टाइम कौन सी जोन में कौन सी एडमिनिस्ट्रेशन है, तो इस तरीके से आपको ये सारे पॉइंट्स याद रखने हैं। कोई मैथमेटिक्स नहीं है, सिर्फ पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, मेमोराइज करना है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इंडियन रेलवेज इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, ठीक है।
The first train was introduced between Mumbai and Thane, जिन, जिसकी जो लेंथ थी वो थी 34 किलोमीटर। फर्स्ट इंडियन, अ, जो है ट्रेन जो है वो इंट्रोड्यूस की गई थी मुंबई एंड थाने के बीच में, जिनकी लेंथ जो है वो अबाउट 34 किलोमीटर थी, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट है। दूसरा, अ, उसके साथ ये भी पॉइंट है जो कि अप्रैल 16, अ, 1853 में इंट्रोड्यूस की गई थी, ठीक है। ये डेट भी आपको याद रखना है और कहाँ से कहाँ तक चली थी और कितना लेंथ था उसका, ठीक है। ये तीन पॉइंट से एक मुंबई से थाने फर्स्ट ट्रेन जो है जो कि, अ, पूरे इंडिया में इंट्रोड्यूस, अ, की गई थी। दूसरा पॉइंट ये है कि 34, अ, किलोमीटर की लेंथ थी उसकी और 16, अ, अप्रैल 1853 को ये इंट्रोड्यूस की थी। ये तीन पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, फर्स्ट जो फैक्ट है आपका, ठीक है। सेकंड पॉइंट है the first electric train was run on Mumbai C S T Kurla line in Feb 1925, ठीक है। फर्स्ट इलेक्ट्रिक ट्रेन जो, अ, चली थी वो चली थी आपकी Mumbai C S T Kurla line जो कि फेब 1925 में आई थी, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, first electric train was run on Mumbai C S T Kurla line in Feb 1925, ठीक है। और उसके साथ ये country's biggest nationalised undertaking train थी, ठीक है, जो ऑपरेट करती थी ओवर 15,000 ट्रेन कवर, जिसमें 7325 स्टेशन आती थी, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, जो कि ऑपरेट करती थी आपकी 15,000 ट्रेन, जिसमें अराउंड 7325 टोटल स्टेशन आती थी, ठीक है। चलिए ठीक है, यहां तक आपको समझ आया, ओके। तो चलिए, Indian Railways has more than 1.32 million employees, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इंडियन रेलवेज में 1.32 मिलियन के आसपास एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं, ठीक है गाइस। One thousand two hundred twelve thousand seven hundred thirty four locomotives, seven nine eight two five passenger service vehicles and 3 lakh, अ, के आसपास जो है वो आपके वैगन्स है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। One thousand, uh, twelve thousand seven hundred and thirty four locomotives है, seven nine eight two five passenger service vehicles है and three lakh, uh, twenty six thousand, twenty six, uh, two thousand six hundred twenty four wagons है, ये भी आपको याद रखना है। इंडियाज फर्स्ट मेट्रो रेलवे, जो इंडिया की फर्स्ट मेट्रो रेलवे, अ, जो है वो इंट्रोड्यूस की गई थी कोलकाता में अक्टूबर 1984 को, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिए। Rajasthan prestigious tourist train is Palace on Wheels, about 65.78% of the route kilometre is electrified, यानी कि उसमें 65.78% जो रूट था, रूट किलोमीटर की जो लेंथ थी वो इलेक्ट्रीफाइड थी, यानी कि वो इलेक्ट यानी कि वो पावर पे बिजली पे चलती थी, ठीक है। राजस्थान की ये प्रेस्टिजियस टूरिस्ट ट्रेन थी, ये भी आपको याद रखना है। रूट, टोटल रूट उसकी जो है, टोटल रूट जो है पूरे इंडिया में जितने भी रेलवेज है उनका जो टोटल रूट है, जो लेंथ है उसकी, वो है आपका 68,103 किलोमीटर, जो कि, अ, 31 मार्च 2021 का मटेरियल माना जाता है। उसमें जो है आप अब जो है इंडियन रेलवेज बढ़ गया है, अब जो है ज़्यादा इसमें जो है किलोमीटर्स बढ़े होंगे, तो लेकिन 2021 के मुताबिक आपका जो टोटल रूट था, जो किलोमीटर की वो लेंथ थी, वो थी आपकी 68,103 किलोमीटर, ठीक है गाइस, यहाँ तक आपको समझ आया। चलिए आगे चलते हैं।
Metro train service started in New Delhi on December 24, 2002। Delhi में जो मेट्रो ट्रेन सर्विस थी वो स्टार्ट की गई थी दो हज़ार दो हज़ार दो में 24 दिसंबर को, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अब एडमिनिस्ट्रेशन कौन इसको मैनेज कर रहा है पूरे इंडियन रेलवेज को? The overall control and administration of Indian railways is railway board setup 1905 को। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, एडमिनिस्ट्रेशन कौन करता है, तो आपको वहाँ पे लिखना है इंडियन रेलवे बोर्ड इसको एडमिनिस्टर करता है, मैनेज करता है, जो कि 1905 को इंट्रोड्यूस किया गया था, 1905 को सेटअप किया गया था, ठीक है। चलिए यहाँ तक आपको समझ आएगा, चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद है आपका रेलवे जोन्स, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर भी एक दो क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो रेलवे जोन्स पूरे इंडिया में बहुत रेलवे जोन्स है, क्योंकि इंडिया जो है सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन, तो उसके हिसाब से और area wise seventh largest country है पूरे वर्ल्ड में, तो उस तरीके से इसका जो जोन्स है वो बहुत ही अच्छे तरीके से इंट्रोड्यूस किए गए हैं, क्लासीफाई किए गए। तो सबसे पहले यहाँ पे मुंबई जो है ये सेंट्रल रेलवे है, उसके बाद आपका जो है दिल्ली, ये आपका नॉर्थ नॉर्दर्न रेलवे माना जाता है, गोरखपुर नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे है, जयपुर नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे है, मुंबई आपका वेस्टर्न रेलवे है, इसी तरह चेन्नई जो है वो आपका साउदर्न रेलवे है, कोलकाता आपका साउथ ईस्टर्न रेलवे है, कोलकाता आपका ईस्टर्न रेलवे है, यहाँ पे इनके हेडक्वार्टर्स भी है, ठीक है। और मैनेज ये सिर्फ यहाँ से होता है, सारे जो है ये कनेक्ट होते हैं किसके साथ, सेंट्रल रेलवे के साथ, लेकिन ये अपने अपने तरीके से इन्होंने अपने रेलवे जोन्स को इंट्रोड्यूस किया गया है, क्लासीफाई किया गया। और उसके बाद है आपका जबलपुर जो कि western western west south central railway, उसके बाद है आपका Allahabad north east north central railway, Jaipur east central railway, Secunderabad जो कि है आपका सिकंदराबाद जो कि है आपका central southern southern central railway, Chennai southern railway आपका बिलासपुर है आप जो कि साउथ ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे को इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। ये सारे रेलवे आपको याद रखने हैं, कौन सा रेलवे कहाँ पे है, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बोलिए ईस्ट सेंट्रल रेलवे के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है, ईस्ट सेंट्रल रेलवे के हेडक्वार्टर्स को कहाँ पे है, तो आपको वहाँ पे ऑप्शन लिखना है जयपुर। आपसे ऐसे भी पूछा जाएगा, बोलिए आपका नॉर्थ सेंट्रल रेलवे हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है, तो यहाँ पे है, ठीक है, इलाहाबाद। आपसे पूछा जाएगा बोलिए साउदर्न रेलवेज, जो साउदर्न रेलवे हेडक्वार्टर्स है वो कहाँ पे है, वो चेन्नई में है। तो इस तरीके से आपके क्वेश्चंस यहाँ पे बनते हैं, ये भी आपको याद रखना, इसीलिए इसीलिए मैंने आपको इस पर ये ग्राफ बनाया ताकि आपको अच्छे तरीके से याद हो सके। चलिए ठीक है, यहाँ तक समझ आया। आपके जो है जो आपके ट्रांसपोर्ट है इसमें सबसे ज़्यादा जो है शिपिंग, शिपिंग जो है ये एक इंडियन इकोनॉमी की एक बैकबोन है जिसमें आप 95% ट्रेड करते हैं बाय शिपिंग से। इसको शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को 1961 में इंट्रोड्यूस किया था। हेडक्वार्टर्स इसकी कहाँ पे है, चेन्नई में, ठीक है, ये आपको याद रखना। उसके बाद है आपके शिप यार्ड्स, जिसमें फोर मेजर शिप यार्ड्स है। गार्डन, ये भी आपको याद रखें, garden reach shipyards engineering private limited जो कि कोलकाता में है, मज़ागॉन डॉक लिमिटेड मुंबई में है, राजस्थान हिंदुस्तान शिपयार्ड्स मुंबई जो कि आपका मुंबई में है, हिंदुस्तान शिपयार्ड्स विशाखापट्टनम जो कि विशाखापट्टनम में है, एंड कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड जो कि कोचिन में है, ठीक है। पोर्ट्स टोटल जो कोस्ट लाइन की इंडिया की जो कोस्ट लाइन है उसकी लेंथ है 7517 किलोमीटर और 13 मेजर पोर्ट्स है जिसमें टू हंड्रेड के जो है वो स्मॉल पोर्ट्स है, लिटिल माइनर पोर्ट्स है, जो कि मैनेज करती है मैरिटाइम स्टेट गवर्नमेंट। जिस भी स्टेट से जो भी कोस्ट लाइन जो टच करती है तो वहाँ की स्टेट वो मैरिटाइम उसको मैनेज करती है, एडमिनिस्ट्रेट करती है, ठीक है। उसके बाद आपका मेन जो क्या है आपका रोड, रोड्स जो कि एक ट्रांसपोर्ट का हिस्सा है, क्योंकि रोड्स के जरिए ही एक स्टेट से दूसरी स्टेट और एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरी डिस्ट्रिक्ट और एक विलेज से दूसरी विलेज को हम सफ़र करते हैं, वो आपका रोड से ही करते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा जो है वो आपका national highway authority of India N H A I, जो कि सेटअप की गई थी 1995 में, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो डेवलपमेंट, मेंटेनेंस एंड मैनेजमेंट करते हैं पूरे नेशनल हाईवेज़ को जो भी पूरे इंडिया में फैले हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे इंट्रोड्यूस करते हैं रोड्स को नेशनल हाईवेज, स्टेट हाईवेज, आपके डिस्ट्रिक्ट रोड्स और रूरल रोड्स, ठीक है। नेशनल हाईवेज में क्या होता है, these roads are the primary roads of the country. ये एक प्राइमरी रोड्स है कंट्री के अंदर जो कनेक्ट करती है large cities and major industrial cities को, ठीक है। आसपास में जो भी मेजर सिटीज़ है, मेजर स्टेट्स है, उनके इंडस्ट्रियल एरियाज को, उनको इंडस्ट्रियल इकोनॉमी एंड गुड्स को कैरेज करती है, ठीक है। Their development and maintenance is responsibility of the central government. जो ये जो मेंटेनेंस एंड इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है मैनेज करता है वो है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट, जिसको एन एच ए आई यानी कि national highways authority of India कहते हैं, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद है आपका state highways, these roads links all the centre of industry, trade and commerce, the states and national highways. तो ये एक स्टेट से दूसरी स्टेट को जो है जो भी आपके इंडस्ट्रीज, ट्रेड एंड कॉमर्स को उनको लिंक करती है आपस में, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट रोड्स में आपकी आती है जो आपके कनेक्ट करती है आपके तहसील्स को, आपके विलेजेस को, किसके साथ, डिस्ट्रिक्ट कनेक्ट के साथ। These roads connect different parts of districts, important industrial mix and market centres and usually leads to local railway station, और रेलवे स्टेशन को भी ये आस आस जो है आपस में जोड़ता है, ठीक है। कौन से रोड्स, डिस्ट्रिक्ट रोड्स। उसके बाद है आपके rural roads, these roads connect, ये रोड्स आपस में विलेजेस को कनेक्ट करता है। दीज आर टू टाइप्स, एक है मेटलड जिनको पक्का रोड्स कहते हैं और एक है नॉन मेटलड जिनको कच्चा रोड्स कहते हैं, ठीक है। दीज, और उसके बाद है आपके बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। दो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में आपका जो धुले, नागपुर, रायपुर, कोलकाता का जो रोड है उनकी जो लेंथ है वो है 1645 किलोमीटर, ये भी आपको याद रखना है। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में भी आपसे क्वेश्चन पूछे गए। वाराणसी और जो जबलपुर, बेंगलोर, कैपरी कम्युनिकेशन उसकी 2369 किलोमीटर की लेंथ है, ये आपको नोट करना है क्योंकि यहाँ पे मैंने इसको नोट्स में मेंशन नहीं किया है। दिल्ली, जयपुर, अहमदाबाद, मुंबई, उनकी जो रोड है, ये बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहा हूँ, उनकी जो लेंथ है वो है 1428 किलोमीटर की लेंथ है उसकी। और उसके बाद आपका थाने, पुणे, हबली, बेंगलोर, चेन्नई, उसकी जो लेंथ है वो है 1235 किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद आपका चुतक, बनिवेश्वर, विजयवाड़ा, चेन्नई, उसकी लेंथ है one three One five one five three three kilometre, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद आपका पठानकोट, गंगा, गंगागर, बर्नियर, समखाली, कंडला, उसकी जो है टोटल लेंथ है 1526 किलोमीटर, ठीक है। ये आपको याद रखना है। ये पॉइंट्स मैंने इसमें नोट्स में मेंशन नहीं है, आप खुद भी नोट अप कर सकते हो, ठीक है गाइज। तो गाइज यहाँ तक आपका जो है ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन जो है वो आप नेक्स्ट वीडियो में आपको पढ़ाएंगे। इसमें हमने सिर्फ आपको ट्रांसपोर्ट पढ़ाया है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। इस वीडियो को ज़्यादा लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के। कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में शाम को कंप्यूटर के लेक्चर के। तब तक के लिए बहुत सारा ख्याल रखिएगा अपना। Thank you and take care, bye.